महराश्च्र के और अंगाबाद में आज सुभा एक दिल धहला देने वाली घटना हुई जहां रेल की पट्री पर प्रवासी मजदूरों को एक मालगाडी ने रौन दिया और अंगाबाद के जलाना रेलवे लाइन के पास ये हादसा हुआ है जिसमें 15 मजदूरों की मौत हो गई है और जबकि कई मजदूर खायल बताये चा रहे हैं ये सभी प्रवासी मजदूर मध्यप्रदेश के रहने वाले थे और अपने घर पैदर ही जा रहे थे जिस दोरान ये हादसा हुआ है इस घटना के बाद स्थानिय प्रसाशन और रेलवे के अधिकारी मौके पर पहुँचे और रेलमंत्री ने जाच के आदेश दिये हैं रेलमंत्राले ने बताया कि घटना बदनापुर और करनाड स्टेशन के बीच की है ये इलाका रेलवे के परभड़ी मनमाड सेक्शन में आता है शुक्रवार तड़ के मजदूर रेलवे ट्रैक पर सो रहे थे मालगारी के ड्राइवर ने उन्हें देख लिया था बचाने की कोशिश भी की बर हादसा हो गया वही प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने भी घटना पर दुख जताया है और मुख्य मंत्री शिवराद सिंग चाहान ने मृतक मजदूरों के परिवार वालों को पांच-पांच लाख रुपए का मुआवजा देने का एलान किया है भारतिय रेल्वे की ओर से जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक जिन मजदूरों की मौत हुई है वो सब ही मध्यप्रदेश के रहने वाले थे और महराश्ट्र के जलाना में SRG कमपनी में कारे रत थे पांच मई को इन सभी मजदूरों ने जलाना से अपना सफर शुरू किया पहले ये सब ही सडकों के रास्ते आ रहे थे लेकिन औरंगाबाद के पास आते हुए इन्होंने रेल्वे ट्रैक के साथ चलना शुरू किया था करीब 36 किलो मीटर तक पैदल चलने के बाद जब सभी मजदूर ठक गए थे तो ट्रैक के पास ही आराम करने के लिए लेट गए और वही पर सो गए इसमें से 16 लोग ट्रैक पर सोई थे दो बराबर में और बाकी 3 लोग कुछ दूरी पर सोई थे इन ही में से 16 की मौत हो गई है और बाकी 5 जो घायल है उन्हें अस्पताल पहुचाया गया है आपको बता दें कि 24 मार्च को जब लॉग डाउन का एलान हुआ था तो लाखों की संख्या में मजदूर फस गए थे उसके बाद कई मजदूर पैदर ही सैकडों किलोमीटर चल कर अपने घर के लिए रवाना हुए थे बीते दिनों राज्य और केंद की ओर से बस ट्रेन की विवस्था की गई है लेकिन मजदूरों की संख्या इतनी ज्यादा है कि नमबर आने में ही लंबा वक्त लग रहा है नुष्टिस्क